सर नमस्कार मेरे साथियों, आ चुके हैं लेकर के आपके लोकेशन पर की ज़मीन, जिस लोकेशन की काफ़ी ज़्यादा मांग थी और आ चुकी रियल में। देख लीजिएगा, आज खेत मालिक जी खुद आज उपस्थित हैं और ग्राहक भी साथ में हैं। ये ज़मीन आज भी अवेलेबल है, उपलब्ध है, बिकाऊ के नाम से इसे जाना जाता है। तेरह एकड़ भूमिग्रस्त ज़मीन है, उपलब्ध, रोड से सटीक लगी हुई। ये देख सकते हैं कि ये आपका रहेगा फार्म और तेरह एकड़ का ये ज़मीन है। यहाँ पे खेत मालिक जी हैं आज इस वीडियो में और दिखाना चाहते हैं, कुछ ग्राहक भी आए हुए हैं और ये अभी ज़मीन जो है बिकी नहीं है। इस ज़मीन को आप अगर ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद सकते हो। क्या इसका रेट रहने वाला है, कहाँ पे ज़मीन पड़ने वाली, पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी और खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर भी आपको मिल जाएगा, उस पर बात भी कर सकते हो। ये कहाँ पे ज़मीन पड़ने वाली है पूरी जानकारी फुल लेना चाहते हो तो इस वीडियो को दबा के लाइक कर देना और चैनल पे अगर पहली बार बन रहे मेहमान तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली घंटी दबाकर ऑल कर लेना। इससे यही होगा कि अगला जो वीडियो आएगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाएगी। सबसे पहले आप भी उस वीडियो को देख सकेंगे। सबसे पहले आप जब देखेंगे तो सबसे पहले आपको खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर मिल जाएगा। डायरेक्ट टू डायरेक्ट भी खेत मालिक से संपर्क कर सकते हैं। अगर हमारे चैनल के माध्यम से भी खरीदना चाहते हो खरीद सकते हो। हमारा व्हाट्सएप नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा और हमसे जो है व्हाट्सएप नंबर पे जो है हमसे संपर्क कर सकते हो। अपनी खुद की ही प्रॉपर्टी अगर किसी प्रकार की बेचना चाहते हो तो उसका एक से डेढ़ मिनट का वीडियो बना करके हमारे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर दीजिएगा। अपना डिमांड लोकेशन एड्रेस बता दीजिएगा, हम आपका वीडियो बना करके अपने बिकाऊ ज़मीन प्राॅपर्टी यूट्यूब चैनल पे अपलोड करेंगे। उसका कोई चार्ज कोई बिल आपको नहीं देना होगा, बिल्कुल निःशुल्क में आपका वीडियो बना करके bikau jameen property यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया जाएगा। बट ये वाली ज़मीन आप अगर खरीदना चाहते हो तो तेरह एकड़ ये भूमिग्रस्त ज़मीन है, जहां पर एक एकड़ में पाँच बीघा ज़मीन उपस्थित है और एक बीघे में यहाँ पर बीस बिस्वा ज़मीन होती है। इस बीघे में जो है इसको पक्का बीघा कहा जाता है। ये कहाँ पे ज़मीन पड़ने वाली है पूरी जानकारी आपको आज इस वीडियो में मिल जाएगी। उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि इसमें आपको क्या से लाभ मिलने वाले हैं। तो ये जो ज़मीन देख रहे हैं, खेत मालिक जी आज स्वयं जो है खेत पे हैं और दो ग्राहक भी स्वयं आए हुए ज़मीन को देखने के लिए, और ये ज़मीन अभी आज भी उपलब्ध है। ये तेरह एकड़ ज़मीन है और ये ज़मीन आपको मिल जाएगी एक लाख चालीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से। एक लाख चालीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से ज़मीन ढूंढ रहे थे, नहीं मिल पा रही थी, तो बट इस वाले वीडियो को शुरू से एंड तक देख लीजिएगा, आपको पूरा जो है इसमें सोल्यूशन मिल जाएगा। उससे पहले हम आपको कहना चाहते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाले हैं। देख सकते हो खेत के बीच में होके यहाँ से निकली हुई लाइन देख सकते हो।
ये ग्यारह हज़ार लाइन निकली है और कुछ आगे और बढ़ेंगे थोड़ा खेत से दूरी पे तो वहाँ पर छाछठ हज़ार लाइन निकली है और छाछठ हज़ार से ये ग्यारह हज़ार लाइन है और ग्यारह हज़ार लाइन जो है आपके बीचों बीच खेत से गुजरती हुई एक शहर चली गई है। ये कहाँ पे ज़मीन पड़ने वाली है जानना चाहते हो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और ये ज़मीन जो है हमने बताया है तेरह एकड़ ज़मीन है। खेत मालिक जी आज भी स्वयं उपस्थित हैं, खेत पे मौजूद हैं। आपको सत्ताईस पेड़ लिप्टिस के देखने को मिल जाएंगे, वो निःशुल्क में मिल जाएंगे, उसका कोई चार्ज को बिल आपको नहीं देना होगा बिल्कुल। अगर किसी प्रकार की यहाँ पर खेती करना चाहते हो तो कर भी सकते हो। बहुत अच्छी लोकेशन पर ज़मीन है और बहुत दमदार मिट्टी है यहाँ पर पाई गई है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही एडवांस खेती की जाती है। देख ही सकते हो साइड में आपको धान लगे हुए दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर धान लाग जा चुके हैं। और इस साइड में देखेंगे तब भी आपको धान दिखाई दे रहे होंगे, थोड़े से देख सकते हो। और आगे देखेंगे तो यहाँ पर गन्ना लगा हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि गन्ना ये जो है अभी नहीं बेचा गया है और फैक्ट्री बंद हो जा चुकी है। फैक्ट्री से ये गन्ना नहीं गया है, फैक्ट्री में लगा लिया गया है। इसके लिए ये गन्ना जाएगा इस शहर में, तो यहाँ पे शहर में जाएगा गन्ना छः से सात सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से। इसीलिए ये खेत मालिक जी ने गन्ना स्वयं रख लिया है और इसको शहर के लिए बेचने के लिए खेत में लगाए हुए हैं इस वक्त भी, क्योंकि यहाँ से जब शहर जाएगा गन्ना तो थोड़ा सा दाम बढ़ जाएगा। तो ये वाली ज़मीन आपको पसंद आ रही, तेरह एकड़ ज़मीन है। इसमें आप अगर पाँच एकड़ ज़मीन खरीदना चाहते तो ख़रीद सकते हो। और हमने आपको इसका डिमांड तो ही बता ही दिया है। और आएंगे खेत मालिक से डायरेक्ट बात करेंगे, मोबाइल नंबर पे संपर्क करेंगे तो हो सकता है यहाँ पर दो से चार पाँच हज़ार रुपये तक डिस्काउंट भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। लेकिन जो डिमांड था इस ज़मीन का, हमने डिमांड के साथ में आपको बता ही दिया है। और खेत मालिक जी से संपर्क भी करना चाहते हो कर सकते हो। उससे पहले हम बता दें कि इसमें सिंचाई के लिए कौन सी व्यवस्था है। यहाँ पर एक बोरिंग है और पक्की बोरिंग है और थोड़ा सा हौज बना हुआ है, उसके थ्रू से यहाँ पर मोटर धरा जाता है, मोटर। और ये जो लाइन है ग्यारह हज़ार, तो यहाँ से कनेक्शन है। और ये देख सकते हो साइड में जो बोर्ड दिखाई दे रहा है, इसके साइड में जो है यहाँ से इसकी सिंचाई की जाती है। और यहाँ पर अच्छी खासी जो है वो बोरिंग जो है पानी देती है और उसी के थ्रू से यहाँ पर खेती की जाती है। और तेरह एकड़ भूमिकृत ज़मीन है। आप अगर तेरह एकड़ पूरी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, पाँच एकड़ लेना चाहते हो तो ले सकते हो। ये ज़मीन उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट सीतापुर में पड़ने वाली है। लगभग सीतापुर मार्ग से पड़ेगी बीस किलोमीटर दूरी पे ज़मीन उपस्थित, हाईवे रोड से लगी हुई महोली रोड। महोली से लगभग पड़ेगी ये तीन से चार किलोमीटर पहले ही, और सीतापुर मार्ग से पड़ेगी ये बीस से इक्कीस किलोमीटर दूरी पर बाएं हाथ में ज़मीन आपको उपस्थित मिल जाएगी।
और बहुत अच्छी लोकेशन पर है। और ये ज़मीन आपको लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में खेत मालिक जी का मोबाइल नंबर है, इनसे संपर्क कर लीजिएगा और इस ज़मीन को आप तुरंत ही खरीद सकते हो एक लाख चालीस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से। तब तक के दोस्तों नमस्कार, हमसे संपर्क कर लीजिए।